नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आज इतनी खूबसूरत सुबह आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए, टैरोट कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरेगा और हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं कि हम किन बातों को करें और किन बातों को करने से बचें, जिससे कि आज का दिन हमारा बहुत ही बेहतरीन हो और ओवर ऑफ द एवरेज, मतलब कहीं ना कहीं जैसा सामान्य से भी बेहतरीन हम आज के दिन को बिता सकें। और इसके लिए जो हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं वो 1 से लेकर 9 मूलांक तक की होती है। आपकी कौन सी रीडिंग है, कौन सा है आपका मूलांक? अगर आपने हमारे कार्यक्रम को नया ज्वाइन किया है तो एक उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 19 यानी कि 19, तो 1 और 9 को जब आप जोड़ेंगे तो जुड़ाएगा 10। 0 को मत लीजिए, नंबर 1 को लीजिए तो 1 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 26 जून 2023 और आज की तारीख 26 को जब हम जोड़ेंगे तो आएगा आज की तारीख का मूलांक, यानी कि 2 और 6 को जोड़ा तो जोड़ा आया नंबर 8। तो नंबर 8 आज की तारीख के मूलांक हैं, आज के दिन के। और आज की तारीख यानी कि 26 के जो मूलांक है नंबर 8, उनके स्वामी होते हैं शनि। शनि न्यायप्रिय देव हैं, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल प्लैनेट हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उग्र हैं और लोग भयभीत होते हैं। लेकिन वास्तविकता में भयभीत तो हमें हमारे कर्मों से होना चाहिए, क्योंकि न्यायप्रिय देव हैं, उनका कार्य है हमारे कर्मों का फल हमें प्रदान करना। अब जैसे हमारे कर्मा हैं वैसे ही रिजल्ट हमें प्राप्त होगा। यदि हम सच्चाई के रास्ते पर हैं, हम प्रकृति परमात्मा के बनाए नियम के अनुसार चल रहे हैं, तो स्वाभाविक सी बात है जो फल है वो शुभ ही होगा। आज मैं आपको एक बहुत महत्वपूर्ण बात समझा रही हूं। मेरी बात को बड़े ध्यान से समझिएगा और कोशिश कीजिएगा कि उस पर अमल करें। अगर आपको लगता है कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में जी रहे हैं, बहुत ज़्यादा पैनिक आपको हो रहा है, बहुत ज़्यादा आप अपने काम के बोझ के तले दब रहे हैं कि ना तो आप अपने परिवार को समय दे पा रहे हैं ना खुद को समय दे पा रहे हैं, तो एक बात का विशेष ध्यान रखें। आप है ना 6 महीने के लिए गायब हो जाइए। 6 महीने के लिए जो भी कोई आप काम कर रहे हैं उसको एकदम से स्टॉप कर दीजिए, ब्रेक कर दीजिए। आप देखेंगे कि धीरे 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 लोग आपको भूल जाएंगे, आप उस जगह अस्तित्व में नहीं रहेंगे। तो सच्चाई क्या है?
इस भौतिक जगत की दौड़ भाग में सम्मान प्राप्ति की दौड़ भाग, समाज में अपने आप को ऊपर दिखाना, स्टेटस दिखाना, स्टेटस सिंबल दिखाना, ये सब चीज़ों की जो दौड़ भाग है ना, वो कभी खत्म नहीं होती। ये चक्र है जो घूमता रहता है। आज जो इस दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति भी है वो और भी अमीर बनने की कोशिश में लगा हुआ है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी रिसर्च करेंगे तो आप देखेंगे कि मोस्टली जो सबसे ज़्यादा रिचेस्ट लोग हैं दुनिया के, उन्होंने अपनी आधी से ज़्यादा प्रॉपर्टी को डोनेट किया हुआ है। क्यों किया हुआ है? बिकॉज उनको जो अचीव करना था उन्होंने कर लिया, और उसके बाद उन्होंने, उनको पता है कि रियलिटी क्या है लाइफ की, कि जिन चीज़ों को पीछे हम भाग रहे हैं ये चीज़ें हमारे, हमारी पूरी लाइफ के लिए हमें खुशियां नहीं दे सकती, हमें शांति नहीं दे सकती, हमें हमारा परिवार नहीं दे सकती। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप रैट रेस का हिस्सा मत बनिए, बल्कि उस रैट रेस से निकल के अपने वास्तविक स्वरूप को प्राप्त कीजिए। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए आज के कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 26 जून 2023 के लिए। और हमसे कहा जा रहा है, थंडरबोल्ट का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कोई आकस्मिक घटना आपके साथ ऐसी घटित होगी जो कहीं ना कहीं आपकी विचारधाराओं को परिवर्तित करके रख देगी। कहीं ना कहीं एक मेंटली एक हैमर कहीं ना कहीं आप फील करने वाले हैं आज। अब हो सकता है कि आपके जो ओल्ड पैटर्न्स हों, आप आलस कर रहे हो किसी कार्य में आगे बढ़ने के लिए, आप सिर्फ प्लानिंग ही प्लानिंग किए जा रहे हो, तो हो सकता है कि ऐसा कुछ घटित हो कि आपको तुरंत एक्शन लेना पड़े। तो आज का दिन जो भी कुछ हो रहा है ये आपके भले के लिए होगा और इस चीज़ को आपको स्वीकार करके आज आगे बढ़ना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 26 जून 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, ऑर्डिनरीनेस का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर आठ। आपको कहा जा रहा है बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस ना रखिए, अति महत्वाकांक्षी ना बनिए, ऐसा करना आपके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि आपको कहा जा रहा है कि जो छोटी-छोटी खुशियां जो ऑलरेडी आपके पास मौजूद हैं, इस वक्त प्रेजेंट मोमेंट पर आप जिस भी पद पर हैं, जो भी कुछ आपके पास है, उसी में आपको खुश रहने की कोशिश करना चाहिए। अति महत्वाकांक्षा आपके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 26 जून 2023 के लिए। और कहा जा रहा है, इनर वॉइस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका दो, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो भी आपकी अंतरात्मा कहती है आपको उसे फॉलो करना है। यदि आप किसी महत्वपूर्ण कार्य को करने जा रहे हैं, विशेष तौर पर अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, नया कोई काम शुरू करने जा रहे हैं, किसी के साथ आप पार्टनरशिप करने जा रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको सावधान रहने की जरूरत है। जो आपकी अंतरात्मा कहती है आप उसे फॉलो करें, उसी पर फोकस करें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 26 जून 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, आपको कहा जा रहा है आपका लकी नंबर है नंबर दो और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रह सकते हैं, आप आज बहुत ज़्यादा मेंटली जो है प्रेशर और अपसेट आप महसूस कर सकते हैं। तो आपको डिवाइन गाइड कर रहे हैं कि आज के दिन आपको क्या करना है, वाटर मैनिफेस्टेशन टेक्निक का उपयोग करना है कि जब भी आप बहुत ज़्यादा इमोशनल महसूस करें तो तुरंत आप जो है वो वाटर इनटेक करें, कहीं ना कहीं आपको शांति देगा और आपका जो मेंटल है पीस उसको बैलेंस करेगा। कुल मिला के आज के दिन आपको कोई महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना है, धन का इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। हर कोई कार्य आपको जो आज आप करने की सोच रहे हैं उसे सोच विचार के अभी कुछ समय का टाइम दें। नया कार्य आज आरंभ बिल्कुल भी नहीं करना है, विशेष ध्यान दें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 26 जून 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, रीबर्थ का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर एक और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप एकदम नए दृष्टिकोण के साथ अपना नया कोई कार्य आप आरंभ करने वाले हैं। कुल मिला के जो ये चेंज है ये बहुत ही बेहतरीन चेंज होगा। आप अपने भीतर कुछ नया अनुभव करेंगे, कुछ अच्छा अनुभव करेंगे और एक नई एनर्जी के साथ आप काम करने के लिए आज निकलेंगे। जो भी कोई काम आज आप करने वाले हैं, हो सकता है कि आपको एक नया पद दिया जाए या आपको कोई नई जिम्मेदारी भी प्राप्त हो सकती है। कुल मिला के आज का दिन अच्छा है, स्पेशली आपके करियर के लिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 26 जून 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, कंप्लीशन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका तीन और आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन आपका बहुत अच्छा है, बहुत से कार्य आज आपके पूर्ण होने वाले हैं। मेन तो ये है कि जो आपके काम अटके हुए थे या आ, किसी प्रकार की दुविधा परेशानी में आप थे तो वो चीज़ें अब जो सॉर्ट आउट हो जाएंगी आज। बहुत सारी चीज़ें जो आपकी कंप्लीट नहीं हो रही थी, बहुत सारी चीज़ों में अगर आपको हेल्प नहीं मिल पा रही थी तो आज के दिन आपको सहायता भी प्राप्त होगी। कोई व्यक्ति आपकी सहायता कर सकते हैं जो कि आपके कार्य पूर्ण करने में आपकी हेल्प करे। साथ ही साथ ये कहा जा रहा है कि आप भीतर से कहीं ना कहीं जो अभी तक आप इमोशनल इम्बैलेंस चल रहे थे तो कहीं ना कहीं वो आपकी बैलेंसिंग भी होगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 26 जून 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, मैच्योरिटी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करनी है, बड़ी समझदारी के साथ आपको अपने कोई भी निर्णय लेने हैं। किसी भी व्यक्ति के साथ अगर आप बात करें तो अपनी वाणी में जो है आपको थोड़ा सा भारीपन रखना है, यानी कि बचकानी बातें या हल्की बातें करने से बचना है। आज के दिन ईगो को आप परे रखें और अपने कार्यों पर आप फोकस करें। जितना ज़्यादा आप दूसरे का सम्मान करेंगे उतना ही अधिक आत्मसम्मान आपको भी प्राप्त होगा। तो कुल मिला के बहुत ज़्यादा समझदारों की तरह आज आपको कोई भी बात करनी है, विशेष तौर पर अपने व्यापारिक प्रतिष्ठान में और अपनी जॉब के लिए। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 26 जून 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमसे कहा जा रहा है, कंपैरिजन का कार्ड है, लकी नंबर है नंबर पांच। आपको कहा जा रहा है कि आपको ना किसी के साथ भी अपना कंपैरिजन नहीं करना है। आपको कोई व्यक्ति आगे बढ़ रहा है, आपसे आगे ज़्यादा ग्रो कर रहा है, या वो कोई नई गाड़ी ले आया, या कुछ भी एक्स वाई जेड कोई भी चीज़ हो, आपको अपना कंपैरिजन दूसरे के साथ नहीं करना है कि भगवान मैं कब करूंगी, मैं कब करूंगा, मैं ये कब लूंगी। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि परमात्मा ने जिसको जैसा बनाया है, जिसके लिए जो डिवाइन टाइमिंग डिसाइड किया है कि आपको इस दिन मिलना है, हो सकता है इस व्यक्ति का डिवाइन टाइमिंग अभी हो, हो सकता है कि आपका डिवाइन टाइमिंग थोड़ा समय रुक कर हो, लेकिन अभी से ही अगर आप एंजाइटी फील करेंगे या किसी दूसरे के लिए जेलेसी की भावना रखेंगे तो कहीं ना कहीं आप ही का नुकसान है। तो आज के दिन बिल्कुल भी कंपैरिजन ना करें, बल्कि आप अपने ऊपर भरोसा करें, आप अपने टैलेंट पर भरोसा करें और एक बहुत अच्छी प्लानिंग के साथ हर वो चीज़ आप हासिल कर सकते हैं जो कि ज़िंदगी में आप हासिल करना चाहते हैं। तो अपना जो पूरी एनर्जी है वो दूसरों पर ना लगाएं, बल्कि अपनी उस एनर्जी को खुद को बेहतर करने में लगाएं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 26 जून 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमसे कहा जा रहा है, पास्ट लाइफ्स का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि पूर्व के अटके हुए कार्य जो हैं वो फिर से आज आपके सामने आएंगे कंप्लीट होने के लिए। तो बेहतर यही होगा कि आज आप जो भी पेंडिंग वर्क है उसे कंप्लीट करें। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि पूर्व के किसी मित्र से आपकी मुलाकात हो सकती है, या फिर कोई ऐसा घटनाक्रम आपके सामने आ सकता है जो कि पास्ट में आपको लग रहा था कि खत्म हो गया है, लेकिन कहीं ना कहीं फिर से वो आपके सामने आज ओपन हो सकता है। तो कुल मिला के आज के दिन बहुत ज़्यादा कोई नया कार्य करने की आवश्यकता नहीं है, हड़बड़ी नहीं करनी है, अपनी ऊर्जाओं का दुरुपयोग नहीं होने देना है, क्योंकि माइंड चलेगा बहुत कुछ करने के लिए, लेकिन आपको अभी अपने माइंड को भी अपने कंट्रोल में रखना है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि माइंड ही हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है और हमारा सबसे बड़ा मित्र भी। तो अपने माइंड को आप कंट्रोल करें और मित्रवत उससे व्यवहार कराएं। बिल्कुल भी आपको आज नए कार्य में हाथ नहीं डालना है, किसी को आपको अपना धन नहीं देना है, किसी भी प्रकार का ऐसा कोई कार्य नहीं करना है जिससे आपकी प्रतिष्ठा पर बात आए। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 26 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की अष्टमी है और आज का वार है सोमवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र दोपहर बारह बज के चौवालीस मिनट तक है। आगे हस्त नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात रहेगा।
योग वरियान है और योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, इसका सदुपयोग कीजिएगा। करण वृष्टि है, दोपहर एक बज के बीस मिनट तक आगे बव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के चौबीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा, इसमें कोई शुभ कार्य और लंबी यात्रा नहीं करनी चाहिए। लेकिन क्योंकि ये सुबह साढ़े सात से नौ बजे के बीच में आता है तो इस दौरान दुर्गा नाम स्मरण कीजिए। अगर दुर्गा नाम स्मरण करेंगे तो ये राहु काल आपके लिए शुभ भी हो जाता है और अगर राहु की पीड़ा जन्म पत्रिका में चल रही है वो भी शांत हो जाती है। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के पचपन मिनट से दोपहर बारह इक्यावन के बीच में है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं दोपहर बारह बज के इक्यावन मिनट पे, फिर एक बज के सैंतालीस मिनट पे, फिर दोपहर बाद तीन बज के उनचालीस मिनट और चार बज के पैंतीस मिनट। इन चारों को समझदारी से टाल देंगे तो आज के दिन का आप सदुपयोग अच्छे से कर पाएंगे। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत ही सरल है, पूर्व की ओर मुख कीजिए और दर्पण में अपना मुख देख लीजिए और पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये पूरी प्रक्रिया आप करें तो भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट को अपने हृदय में स्थित माने और फिर इस यात्रा पर निकलें। बहुत ही अच्छी यात्रा रहेगी, दिशाशूल आपको बिल्कुल परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बजे से लेकर दस बज के पैंतीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के पंद्रह मिनट से शाम सात बज के पंद्रह मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, ज्यादा योगकारक है, तो अच्छे अच्छे एफर्ट्स करें तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें तो ज्यादा चांसेस रहेंगे सफल होने के। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, यानी चंद्रमा कन्या राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले आज लेन देन में किसी प्रकार की जल्दबाजी ना करें, सोच समझकर किसी को भी पैसे दें। वृष राशि वाले आज शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोग और छात्र छात्राएं, विशेष करके अकाउंट्स फाइनेंस वालों को बहुत ज्यादा लाभ है। मिथुन राशि वाले बहुत ज्यादा परेशान हो सकते हैं विपरीत परिस्थितियों और लोगों के व्यवहार से। ऐसे ही कर्क राशि वालों को फाइनेंशियल सपोर्ट मिलने की उम्मीद है आज, कहीं ना कहीं से आपको अच्छा सपोर्ट मिल जाएगा। सिंह राशि वाले धन लाभ करेंगे और वित्तीय प्रबंधन में सक्षमता प्रकट करेंगे, यानी फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अपने स्किल्स दिखाएंगे। कन्या राशि वाले आज रहेंगे डबल माइंडेड, भ्रम की स्थिति आपके साथ बनी रहेगी। तुला राशि वालों को ध्यान रखना है कि व्यापार का ऑफर एक धोखा भी हो सकता है, तो सोच समझ के किसी ऑफर को आज आप स्वीकार करें। वृश्चिक राशि वाले किसी बड़े आर्थिक लाभ की ओर आगे बढ़ते हुए दिखेंगे और धनु राशि वालों को करियर में होता दिख रहा है लाभ, विशेष करके बैंकिंग, इंश्योरेंस और मार्केटिंग से जुड़े हुए लोग होंगे लाभान्वित।
मकर राशि वाले भाग्य से पाएंगे आगे बढ़ने के नए अवसर। कुंभ राशि वालों को आज स्किन एलर्जी और जुकाम खांसी करेगी परेशान, स्वास्थ्य का रखें आप ध्यान। और मीन राशि वाले आप अपने जीवन साथी के साथ मिलकर किसी व्यापार या नए करियर पर करेंगे चर्चा। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर श्लोक शास्त्रों में आता है जो श्रद्धा और विश्वास के महत्व को दर्शाता है। श्लोक इस प्रकार है कि मंत्रे तीर्थे द्विजे देवज्ञे भेषजो गुरो यादृशीर भावना यस्य सिद्धिर्भवति तादृशी। देखिए, छोटी सी बात में कितना गहरा अर्थ है कि मंत्र, तीर्थ, ब्राह्मण, ज्योतिषी, वैद्य और गुरु, इनमें जिसकी जैसी भावना होती है, यानी जिसकी जितनी श्रद्धा और विश्वास होता है, उसको वैसे ही सिद्धि यानी उतना ही फल प्राप्त होता है। मंत्र किसी को एक या दो माला में फल देता है, किसी को पचास माला फेरने के बाद भी, जपने के बाद भी कुछ भी नहीं मिलता। ये विश्वास का खेल है। ऐसे ही एक ही डॉक्टर की दवाई जब दो अलग लोगों को दी जाती है तो जिसको डॉक्टर पे पूरा विश्वास है, जो पहले से जानता है कि बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, वो जल्दी ठीक होगा, पहले ठीक होगा। इसे विज्ञान की भाषा में प्लेसिबो इफेक्ट कहते हैं, यानी कि विश्वास से देह, हमारा शरीर जो है, खुद को ठीक कर लेता है। ऐसे दर्शकों, श्रद्धा और विश्वास के बिना आप जीवन में कुछ भी नहीं पा सकते हैं। श्रद्धा अपने इष्ट, अपने गुरुजनों और अपने माता-पिता के वचनों पर कि जैसा वो कह रहे हैं वो बिल्कुल फाइनल है, सही है। और विश्वास अपने सामर्थ्य पर और जिस मार्ग पे हम चल रहे हैं, जिस मार्ग को परमात्मा ने हमें दिया है, उस मार्ग पर अंधा विश्वास होना चाहिए। संशय किसी भी बड़े कार्य को करने में जो आती है बाधाएं, उनमें सबसे बड़ी बाधा हुआ करती है। जब आप अपने मंत्र, अपने तीर्थ, अपने धर्म, अपने गुरु और अपने शास्त्र पे संशय करने लगे तो हर एक कदम पर आपको समस्याएं मिलेंगी, परेशानियां मिलेगी और पराभव मिलेगा। इसलिए संशय से बचें। श्रद्धा विश्वास अपने गुरुजनों में, अपने शास्त्र में, अपने मंत्र में, तीर्थ में, द्विज में और ज्योतिष में और अपने भेषज यानी वैद्य में रखें। यह आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान कर देंगे, जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को पीछे छोड़ते हुए बहुत तेज गति से सफलता की ओर अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी लोग आज पांच प्रकार के पौधे यानी पांच अलग-अलग प्रकार के कोई भी पौधे किसी मंदिर के पास लगाएं और सवा किलो गौ माता का घी अपने सिर पे से सात बार उतारा करके क्लॉकवाइज किसी अखंड ज्योति में अर्पित कर दें। साथ ही साथ आज अपनी माता को यानी अपनी जन्मदाता माँ को कुछ श्रृंगार की सामग्री या मिठाई अवश्य भेंट करें, उनका आशीर्वाद लें, तो आने वाला वर्ष बहुत ही शुभ रहेगा, ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा।
ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को आर्थिक स्थिति बहुत खराब चल रही हो, रोजगार को लेकर परेशानी बनी हुई हो और कितना भी प्रयास कर लें आप, उसके बाद भी आपको धन लाभ नहीं हो रहा हो, ऐसी किसी भी स्थिति में अगर आप फंसे हैं तो एक सटीक उपाय करें जिससे यह स्थिति बहुत जल्दी सुधर जाएगी। इसके लिए करना सिर्फ यह है कि आप एक लकड़ी की चौकी पर एक लाल वस्त्र बिछाएं, उस पर माता लक्ष्मी जी का चित्र स्थापित करें। चौकी के चारों तरफ एक एक ढेरी बनाएं, चावल की एक एक मूंग की, यानी चावल की और मूंग की एक एक ढेरी बनाएं चारों तरफ। चावल की ढेरी पर एक एक रुपए के सिक्के रख दें और मूंग की ढेरी पर एक एक साबुत सुपारी रख दें। अब माता के सामने उड़द और चावल की तीन ढेरी बनाएं। उड़द की ढेरी पर हल्दी की गांठें रख दें और चावल की ढेरी पर गोमती चक्र रख दें। दीपक प्रज्वलित करें भगवती के सामने, शुद्ध गौघृत का हो जिसमें लाल बत्ती हो। अब भगवान गणेश जी का पूजन कर उनसे बिना विघ्न के पूरा पूजन, पूरी साधना संपन्न होने का वर मांगे और फिर माता लक्ष्मी का पंचोपचार से पूजन करें और उन्हें अपनी समस्या कह दें। प्रसाद में खीर का भोग लगाना है। फिर ग्यारह माला आप इस विशेष मंत्र की जाप करें। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिए। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। तीन दिन आपको ये पूजा, ये साधना करनी है। तीन दिन इस प्रकार पूजन करने के बाद में सारी सामग्री को एक लाल वस्त्र में बांधकर धन स्थान पर आप रख दें। बहुत ही जल्दी आपकी आर्थिक स्थिति पूरी तरीके से बदल जाएगी, समस्याएं समाप्त हो जाएंगी, नए नए रास्ते खुल जाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। आप करके देखिए, सटीक फल प्राप्त होगा। ऐसे दर्शकों, जिनके कोई अपने घर के सदस्य या प्रियजन पर कोई संकट आया हुआ हो, चाहे वो ग्रह पीड़ा से, निर्धनता से, असफलता से हो या फिर गंभीर पुराने रोग ही क्यों ना हो, ऐसी किसी भी स्थिति में त्रिअक्षरी लघु मृत्युंजय मंत्र अनुष्ठान बड़ी बड़ी समस्याओं से आप बाहर निकल जाएंगे। ये आप कीजिएगा, बहुत ही बड़ा इसका प्रभाव है। इसके लिए करना सिर्फ ये है कि शिवालय में जाकर पंचोपचार से पहले गणेश जी का पूजन करें, फिर शिव जी का पूजन करें और फिर त्रिअक्षरी लघु मृत्युंजय मंत्र ओम जूम सह, ओम जूम सह, इस मंत्र की ग्यारह माला का जाप नित्य करें और तब तक करें जब तक जो संकट है वो टल ना जाए। चाहे वो रोग हो, चाहे वो कोई आसन्न संकट हो, आपके जॉब में परेशानी आ रही हो, आपके सोशल लाइफ में परेशानी आ रही हो, सब कुछ सही होता है इस मंत्र से। दर्शकों, बहुत ही जल्दी आप हर प्रकार की समस्या से बाहर आएंगे, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं का अंत कर रहे हैं और आपको एक अच्छे जीवन की ओर अग्रसर कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्मपत्रिका आई है हमारे दर्शक सुरेश सोनी जी की कोटा से। तीस मई उन्नीस सौ उन्यासी का इनका जन्म है, दस बज के तैंतीस मिनट, कोटा। राजनीतिक भविष्य देखिए, ये इन्होंने प्रश्न किया है।
देखिए सुरेश जी, जबरदस्त राजयोग है आपकी पत्रिका में, क्योंकि गज केसरी योग लग्न में बन रहा है और वो भी कर्क राशि में बन रहा है, यानी चंद्रमा अपनी स्वयं की राशि में है और गुरु अपनी उच्च राशि में है। वैसे तो इस योग को देख लेने के बाद में कुछ और देखने की जन्म पत्रिका आवश्यकता रहती नहीं है, क्योंकि जिसके इतना प्रबल राजयोग होता है तो उसको राजनीति में सफलता मिलती ही मिलती है। लेकिन फिर भी आपके दशम भाव में स्वराशि का मंगल भी है, जो इस तथ्य पर मोहर लगा रहा है कि आप राजनीति में अवश्य सफल होंगे। आप बस शनि राहु केतु की शांति करवा लीजिए और शनि राहु का जो प्रेत दोष है आपकी कुंडली में, इसकी शांति करवाइए, ताकि आपके जो राजनीतिक सफर है इसमें धोखेबाजी की वजह से कोई संकट ना आए और रास्ता जो है वो निष्कंटक रहे आपका। आज की दूसरी जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक सरोज जी की, जयपुर से। 1 दिसंबर 2001 का इनका जन्म है, सुबह पांच बज के उनतीस मिनट का। प्रश्न किया है, किस क्षेत्र में नौकरी की कोशिश करें, क्या शिक्षा के क्षेत्र में संभव है? देखिए सरोज जी, आपकी पत्रिका में शिक्षा के क्षेत्र में सफलता का कोई योग नहीं है। आप बैंकिंग और फाइनेंस के क्षेत्र में प्रयास कीजिए। बुध और शुक्र के जाप अवश्य करवा लीजिएगा ताकि आपको अपने जीवन में ज्यादा संघर्ष ना करना पड़े। जुलाई सन 2025 से लेकर जुलाई सन 2028 के बीच में आपके नौकरी लगने के योग बन रहे हैं, तो उस वक्त अगर आप अच्छी मेहनत करेंगी, अभी से अच्छी मेहनत करेंगी, तो उस समय में आपकी नौकरी लग जाएगी। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो सत्संग में हमने समझा है कि श्रद्धा और विश्वास का क्या महत्व है, उसे अपने जीवन में उतारेंगे, जीवन को सुखी, समृद्ध और एक आदर्श जीवन में परिवर्तित करेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।